दोस्तों क्या आप अपना एक नया पीसी बिल्ड करना चाहते हो और आपको अपने लिए सबसे बेहतरीन इंटरनल hard disk चाहिए, तो आप लोगों ने एकदम सही वीडियो पे क्लिक किया है। दोस्तों hard disk हमारे लिए ना एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट हो जाता है, क्योंकि सिर्फ स्पीड के काम नहीं आती है, डेटा स्टोरेज के काम में भी आती है और हमारा डेटा ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो ऐसे में ना आप लोगों को अपने लिए सबसे बेहतरीन hard disk को कंसिडर करना सोचना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर आप लोगों की hard disk खराब हो गई तो तीन चार पांच हजार रुपए लग के hard disk को दूसरी भी आ जाएगी, लेकिन आप लोगों का डेटा नहीं आएगा। और अगर आप लोगों को अपने डेटा की रिकवरी चाहिए भी तो आप लोगों को इन कंपनीज को बहुत ही ज्यादा मोटा अमाउंट देना पड़ेगा। एक एग्जाम्पल के रूप में आप लोगों को बताता हूं, अगर आप लोगों का कोई डेटा है ना सौ जी बी दो सौ जी बी कितना भी हो, और आपकी जो hard drive है वो डैमेज है और थोड़ा ज्यादा डैमेज है, तो आप लोगों के तीस चालीस पचास हजार रुपए भी लग सकते हैं आपके डेटा रिकवर करने को, भले ही वो डेटा एक जी बी ही क्यों ना हो। तो ऐसे में अपने लिए सबसे बेहतरीन hard disk सिलेक्ट करना जरूरी है ताकि लॉन्ग टर्म में हमें कोई भी दिक्कत ना आए। Don't worry guys, मैं आपका भाई आ गया हूं ऐसी ही hard disk इस वीडियो में आप लोगों के सामने लेके। नमस्कार, मेरा नाम है Prashant Chaudhary, welcome to the product Bazaar. और अगर आप नए हो अपने चैनल पे तो मेक श्योर कि अपने चैनल को अभी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दे, क्योंकि इस तरीके की वीडियोस आप लोगों के लिए इस चैनल पे आती रहती है। और hard disk में एक और चीज होती है भाई, अच्छी hard disk लेना जरूरी है जिसकी स्पीड अच्छी हो, क्योंकि आपके पीसी की स्पीड भी इस चीज पे डिपेंड करती है। और अगर आप लोग गेमर हो और एडिटर हो तो ये वीडियो बहुत ध्यान से देखना। अब बात करते हैं भाई इंडिया में आने वाली टॉप फाइव hard disk की। तो यहाँ पर नंबर फाइव पर हमारी तरफ से आने वाली है तोशिबा की hard disk. ये basically two point five inch SATA hard disk होने वाली है और जो इसकी स्पीड है ना भाई वो आप लोगों को मिलती है fifty four hundred R P M and ये सिक्स जी बी पर सेकंड के इंटरफेस पे काम करती है, जो कि काफी बढ़िया स्पीड है। एंड तोशिबा की तरफ से ना ये hard disk आप लोगों को five hundred G B, one T B और टू टी बी के ऑप्शन में देखने को मिल जाएगी। और सिर्फ यही नहीं, इसको आप लैपटॉप से भी कनेक्ट कर सकते हो, मैक से भी कर सकते हो, पीसी से भी कर सकते हो, इवन प्ले स्टेशन थ्री और फोर से भी कनेक्ट कर सकते हो। और दो साल की वारंटी के साथ में भाई आज की डेट में थर्टी सेवन हंड्रेड रुपीज इसका प्राइस होने वाला है वन टी बी वाले वेरिएंट का। बाकी ये जितने भी hard disk मैं आप लोगों से इस वीडियो में डिस्कस करूंगा ये सभी अलग अलग कैपेसिटी में अवेलेबल है, उन सभी के लिंक्स मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में आप लोगों के लिए डाल दूंगा। अब नंबर फोर पर आती है भाई western digital की तरफ से आने वाली hard disk, internal hard disk. दोस्तों western digital भी ना बहुत बढ़िया ब्रांड है एंड बहुत प्यारे प्यारे कंप्यूटर कंपोनेंट्स आप लोगों को मिलते हैं, जैसे कि मेरे पास में भी आप लोगों को एक्सटर्नल hard disk मिलेगी डब्ल्यू डी की, क्योंकि इसमें ना आप लोगों को seventy two hundred R P M की स्पीड मिलती है। विद that आप लोगों को मिलता है सिक्स जी बी पर सेकंड का इंटरफेस और ये hard disk ना आप लोगों को फाइव हंड्रेड जी बी से एट टी बी तक जो है अवेलेबल मिल जाएगी। एक चीज का ध्यान रखना, ये वाली जो hard disk है ये सिर्फ पीसी के लिए है, लैपटॉप के लिए ये वाली hard disk नहीं है, बट पीसी के लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन ये हो सकता है। दो साल की वारंटी के साथ में ये hard disk आप लोगों को थर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज में आज की डेट में मिल जाएगी। इसका भी लिंक आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लेकिन अब बढ़ते हैं हमारी तरफ से आने वाले नेक्स्ट प्रोडक्ट, जो कि होने वाली है भाई सीगेट की इंटरनल hard disk. अब सीगेट की इस hard disk में आप लोगों को मिलता है seventy two hundred R P M की स्पीड।
स्पीड बेसिकली इसी चीज से डिसाइड होती है। वैसे रीड राइट स्पीड की बात करें तो इस hard disk में आप लोगों को मिलती है two hundred ten M B per second की रीड राइट स्पीड और सिक्स जी बी पर सेकंड के इंटरफेस पे ही ये hard disk वर्क करती है। ये hard disk ना आप लोगों को फाइव हंड्रेड जी बी से लेके एट टी बी तक अवेलेबल मिल जाएगी। ये hard disk भी पीसी के लिए कंपेटेबल है। अगर आप लोगों को लैपटॉप के लिए चाहिए तो आप लोग तोशिबा की कंसिडर कर सकते हो। बाकी दो साल की वारंटी के साथ में आज की डेट में आप लोगों को मिलती है थर्टी थ्री हंड्रेड रुपीज की ये वाली hard disk एक टी बी वेरिएंट। अब बढ़ते हैं हमारी तरफ से आने वाले नंबर टू प्रोडक्ट की तरफ भाई, और ये आती है western digital की तरफ से आने वाली hard disk. दोस्तों ये बहुत ही खास एक hard disk आप लोगों के लिए होने वाली है, क्योंकि ये ना one of the fastest hard disk होने वाली है। इसमें भी आपको वैसे तो seventy two hundred R P M का जो स्पीड मिलती है और सिक्स जी बी पर सेकंड के इंटरफेस पे ये वर्क करती है, लेकिन बेस्ट होने वाली है गेमर्स के लिए, क्योंकि अगर आप लोग hard disk लगा रहे हो तो वो hard disk पे भी डिपेंड करता है कि आपका पीसी परफॉर्म कैसा करता है, और तभी ज्यादातर लोग यहाँ पर एस एस डी को कंसिडर करते हैं for their primary drive. One T B से लेके एट टी बी स्टोरेज तक आप लोगों को ये अवेलेबल मिल जाएगी अलग अलग वेरियंट्स में। एंड इस पे आपको मिलती है ब्रांड की तरफ से पांच साल की वारंटी। तो वारंटी भी यहाँ पर बहुत अच्छी मिलती है एंड ये one of the best hard disk रहने वाली है अगर आप गेमर हो या आप लोग एक वीडियो एडिटर है, आप लोगों को हैवी काम होता है अपने पीसी से। आज की डेट में इसका प्राइस लगभग नौ साढ़े नौ हजार रुपए के बीच में वेरी करता रहता है, but definitely one of the main product ये हो सकता है इस सेगमेंट में। अब जो हमारी लिस्ट पे नंबर वन पे प्रोडक्ट आने वाला है ना दोस्तों, ये बहुत ही खास प्रोडक्ट होने वाला है। इसका नाम है सीगेट की तरफ से आने वाली एक्सटर्नल hard disk. दोस्तों ये one of the fastest hard disk रहने वाली है सेगमेंट में, और बात सिर्फ यही नहीं है, बेसिकली क्या होता है, स्पीड देखी जाती है hard disk की उसके आर पी एम से। तो ये वाली hard disk भी आप लोगों को seventy two thousand R P M की स्पीड में मिलता है। तो आर पी एम तो आप लोगों को यहाँ पर ज्यादा मिल गए, बट क्या आपकी hard disk अपने फुल पोटेंशियल पे काम करती है? तो दोस्तों ये hard disk डेफिनेटली अपने फुल पोटेंशियल पे काम करेगी और seventy two hundred R P M के साथ में आप लोगों को to fifty M B P S की रीड राइट स्पीड भी ये hard disk देती है। बेसिकली ये hard disk आपको दो टी बी से लेके बीस टी बी तक अवेलेबल मिल जाएगी। पीसी को सपोर्ट करती है और पांच साल की वारंटी के साथ में आप लोगों को ये hard disk मिलती है। बेस्ट रहने वाली है if you are a gamer और एडिटर। प्राइस की बात करें तो ऑब्वियसली अच्छी और फास्ट hard disk है, तो प्राइस थोड़ा सा ज्यादा होने वाला है, अराउंड इलेवन थाउजेंड रुपीज इसका प्राइस होने वाला है आज की डेट में टू टी बी वेरिएंट का, बट बहुत ही बढ़िया ऑप्शन रहने वाला है। दोस्तों इन पांचों में से आप कोई भी hard disk कंसीडर कर सकते हो, लैपटॉप के लिए तोशिबा की और पीसी के लिए आप बाकी किसी भी hard disk को कंसीडर कर सकते हो। ये इंडिया में आने वाली फिलहाल के टाइम पे सबसे बेस्ट hard disk है अपने प्राइस रेंज में, इंटरनल hard disk की अगर हम बात करें। इनमें से किसी को भी आपको कंसिडर करना हो, अलग अलग कैपेसिटी में आती है और उन सभी hard disk के लिंक आप लोगों को सीधा नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। I hope आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो अपने चैनल को लाइक जरूर करें। आप ही लोगों का चैनल है, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दो ताकि जब भी हम इसी तरीके की वीडियो डालें तो सबसे पहले उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच जाए। इसके अलावा अभी भी अगर आप लोगों के मन में कोई डाउट है, क्वेश्चन क्वेरी है, तो feel free to comment down below. चौबीस घंटे के अंदर आप लोगों की हर एक कमेंट का रिप्लाई देने का हम कोशिश करेंगे, या और कुछ बात करनी हो तो इंस्टाग्राम पे जोड़ सकते हो। See you guys in the next video. Thanks for watching. Prashant Chaudhary.